Hello Everyone, आप इसी तरह खुश रहें, सक्सेस रहें, सफल रहें। मैं आशा करती हूँ आप बहुत ही ज़्यादा स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। गाइस, आज की रीडिंग है कि ईश्वर आपकी अगर परीक्षा लेते हैं तो आपके साथ क्या होता है, यानी गॉड, यूनिवर्स और या जो भी देवता देवी हैं आपकी परीक्षा लेते हैं तो आपके साथ क्या होता है। आज रीडिंग इसी पर आधारित होगी। देखते हैं आपके लिए क्या निकल कर आता है। गाइस, अपने आप कार्ड निकल कर आए गाइस। इसका मतलब स्वयं गॉड ने, ईश्वर ने इतने कार्ड अपने आप भेजे हैं गाइस। आपके सामने ही कार्ड गिरा है, मुझे सफल करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी है। ईश्वर ने इतने कार्ड अपने आप दे दिए। अब देखते हैं, रीडिंग इसी पर होगी कि गॉड जो है क्या-क्या परीक्षा लेता है। यहाँ पे आपके लिए ईश्वर जो है सबसे पहला परीक्षा ये लेता है गाइस कि आपको अपनों से ही दूर करता है धीरे-धीरे, यानी आपका कोई मान सम्मान नहीं करेगा, कोई आपको प्यार नहीं करेगा, कोई आपकी बात नहीं मानेगा, कोई आपका कहना नहीं सुनेगा। शुरुआत यहीं से शुरू होगी गाइस कि आपके लाइफ में कोई आपको तवज्जो नहीं देगा, आपको इतना इम्पोर्टेंस नहीं देगा जितना पहले देता था, क्योंकि आप कार्मिक लेसन में हैं, क्योंकि आपकी परीक्षा ले रहे हैं ईश्वर कि ये बंदा या बंदी कैसे क्या करता है, कैसे करता है, कैसे अपने आप को संभालता है, कैसे अपने आप का वृद्धि और विकास करता है, प्रोग्रेस करता है। तो यहाँ पर ये है कि जो पहले आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे वो आपको प्यार नहीं करेंगे, आपसे दूर होने लगेंगे, आपका दूर जो बातें हैं कठोर बोलेंगे, आपको दिल को दुखाएंगे, यानी आपके लाइफ में एक भूचाल जैसा आ जाएगा जिससे कि आपको बहुत बहुत ज़्यादा मार्मिक पीड़ा होगी गाइस। मार्मिक पीड़ा मतलब बहुत ज़्यादा पेन होगा, दर्द होगा, आप परेशान हो जाएंगे कि मेरी लाइफ में क्या हो रहा है। और देखिए गाइस, यहाँ पर रीडिंग ईश्वर की हो रही थी और ईश्वर ने कार्डों के द्वारा अपने आप ही गिरा दिया कि इतने ही कार्ड से रीडिंग करनी है। और यहाँ पे गाइडेंस भी आ गया गाइस, यानी ईश्वर की बातें हो रही थी और एंजल, गॉड, डिवाइन इस रीडिंग में स्वयं उपस्थित है गाइस। आप देख सकते हैं गाइडेंस का कार्ड आया और यहाँ पर एंजल का भी कार्ड आया, यानी डिवाइन आपके साथ वाकई परीक्षा ले रही है। आपका ईश्वर जो है आपका वाकई परीक्षा ले रहा है कि आपको कैसे रहना है, क्या करना है, ये सब ईश्वर के द्वारा डिसाइडेड है, इंसान के द्वारा नहीं डिसाइडेड है कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। वो डिवाइन आपका गॉड जो है, ईश्वर जो है परीक्षा ले रहा है।
और बहुत अच्छी तरह से आपका परीक्षा ले रहा है। ऐसा परीक्षा ले आप यहाँ पे देख सकते हैं गाइस कि यहाँ पे ईश्वर है और पीछे एक लेडी खड़ी हैं, यानी वो कितने दर्द में, पीड़ा में है और कितने तकलीफ़ों में है, वो ईश्वर को पुकार रही हैं, लेकिन ईश्वर उनकी मदद करने की कोशिश करे, लेकिन वो लेडी उधर नहीं देख रही है। वो सिर्फ अपने कार्मिक लेसन में, अपने कर्मों में, अपने दुख में, अपने पीड़ा में ही पड़ी हुई हैं। यानी कहने का मतलब ये है कि ईश्वर आपकी मदद करना चाह रहे हैं, आपका हेल्प करना चाह रहे हैं, लेकिन आप नहीं ईश्वर को देख रहे हैं, ईश्वर आपको देख रहा है। यहाँ पर बहुत ही प्योर और बहुत ही डीप रीडिंग है गाइस। कहने का मतलब ईश्वर आपकी परीक्षा ले रहा है, लेकिन वो दूर बैठा, ऊपर बैठा हुआ देख रहा है कि आप कितने दर्द में हैं, पीड़ा में हैं, तकलीफ में, क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं। आपका वो खोज खबर बराबर रख रहा है कि मैं इस इंसान का परीक्षा ले रहा हूँ, क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है। वो आपके साथ हर पल हर घड़ी खड़े हैं। तो यहाँ घबराने और डरने की बात नहीं है गाइस, क्योंकि यहाँ पर ईश्वर ही आपके साथ है। परीक्षा लेने दीजिए, जितना लेना हो सके उतना लेने दीजिए। बोलते हैं ना कि सोना जब तपता है तभी खरा सोना बनता है, तो यही हाल आपके लिए किया जा रहा है। जब आप दुखों को सहेंगे, तकलीफ़ों को सहेंगे, तो आप खरा सोना बन के निकलेंगे अपने लाइफ में। ऐसा लगेगा गाइस कि आपका नया जन्म हुआ है। इतना अच्छा आप बनेंगे, इतने अनुभव अनुभवी बनेंगे, इतने प्रतापी बनेंगे कि आपको लगेगा कि मेरा न्यू बर्थ हुआ है। आपको नए रूप में, नए रूप में आपको एकदम प्रोटेक्टेड कर रहे हैं, एकदम सुरक्षा करके आपको एक नए रूप में जन्म देने की कोशिश कर रहे हैं। इतना परीक्षा आप लेंगे कि आप एक दिन बहुत बड़े इंसान, बहुत ही ज्ञानी पर्सन, बहुत ही विजडम वाले पर्सन बनकर निकलेंगे यहाँ पर। और यह ये कार्ड भी डिवाइन का ही माना जाता है गाइस। वाकई आपके ईश्वर परीक्षा ले रहे हैं, क्योंकि जो कृष्णा हैं वो हमेशा बांसुरी अपने साथ रखते हैं। यहाँ पे शेर भी है, तो दुर्गा माँ का कहीं ना कहीं अंश है। यानी ये कार्ड जो आपको बहुत प्यारा मैसेज दे रहा है, गाइडेंस दे रहा है कि आपका नया जन्म होने वाला है। जो ईश्वर परीक्षा लेंगे उसके बाद आप देखिएगा आप कितने निखर कर निकलेंगे गाइस। ऐसा लगेगा आपका न्यू बर्थ हुआ है, नया जन्म हुआ है, नए रूप में आप आगे आएंगे, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आप अच्छे रूप में आगे आएंगे, आपका प्रोग्रेस होगा, आपका जो भी पुराना चीज़ था वो हट कर एक नए रूप में आप आएंगे गाइस। यहाँ पे माइंड का कार्ड आया है, तो आपके अंदर जो भी गंदे विचार थे, जो भी एडिक्शन था, जो भी तकलीफें थी, जो भी एंजाइटी है, वो बाहर निकल जाएगी गाइस।
यानी आप जो भी आपके अंदर गलत विचार, गलत धारणाएं थी आपके माइंड में, वो सब हटती चली जाएंगी गाइस। और फिर आप इतना परीक्षा ले रहे हैं गाइस, आप देख रहे हैं मोमेंट टू मोमेंट, हर पग पग पर ईश्वर आपकी परीक्षा ले रहे हैं और आप हर एक परीक्षा में उत्तीर्ण होते चले जा रहे हैं, पास होते चले जा रहे हैं गाइस। आप खुद ही देख लीजिए, हर कदम पे आपका एक एक ना एक एक एग्ज़ाम हो रहा है और उस एग्ज़ाम में आप मोमेंट टू मोमेंट चले जा रहे हैं, यानी आप अपने मंजिल तक चले जा रहे हैं, उसमें पास होते चले जा रहे हैं गाइस। तभी यहाँ बोल रहे हैं आपका न्यू बर्थ होगा। पेशेंस का कार्ड आया है, तो आप अपने पेशेंस से, अपने धैर्य से धीरे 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 आप इतने सक्सेस हो जाएंगे, इतने अनुभवी हो जाएंगे, इतने विजडम वाले पर्सन हो, इतने क्रिएटिव पर्सन हो जाएंगे, इतने ज्ञानी पर्सन हो जाएंगे कि आपका न्यू बर्थ हो जाएगा गाइस यहाँ पर। और ये प्रक्रिया जो है बहुत धीरे धीरे हो रही है, बहुत धीरे धीरे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये प्रक्रिया कितना परीक्षा ले रहे हैं, लेकिन धीरे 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 परीक्षा ले रहे हैं गाइस आपकी। और आप एक दिन इस लेडी की तरह क्रिएटिव बन जाएंगे, पावरफुल बन जाएंगे और रचनात्मक चीज़ों में आप इंटरेस्ट लेने लगेंगे। और साथ ही साथ आपके अंदर इतना विजडम आएगा गाइस, इतना विजडम आएगा कि आपको समझ में नहीं आएगा कि आप पहले वाले वो पर्सन हैं। यहाँ पर आपको सक्सेस मंजिल ज़रूर से ज़रूर मिलेगी, क्योंकि आप मोमेंट टू मोमेंट जा रहे हैं और ईश्वर परीक्षा पे परीक्षा आपका लिए जा रहे हैं। आपकी जितनी भी मानसिक चिंताएं हैं, दुख है, पीड़ा है, वो दूर होकर यहाँ पे खुद एंजल दो दो कार्ड डिवाइन का, ईश्वर का आ गया, तो आपके साथ ईश्वर खड़े हैं हर कष्ट में, हर दुख में, हर सुख में। तो आप डरे नहीं, पेशेंस बना के रखें, आपका काम जो है सफल होगा ही होगा। भगवान भी हार जाएंगे आपके अच्छे कर्मों के द्वारा और आपका जो भाग्य है वो खुल कर आएगा। आपका लक, सौभाग्य जो है ईश्वर स्वयं देंगे आपको। आपके कर्मों का फल, अच्छे कर्मों का फल, हार्ड वर्क का फल बहुत अच्छा होगा। ऐसा होगा कि आप लगेगा कि आपका नया जन्म हुआ है। यही रीडिंग थी गाइज। अगर अच्छी लगती है तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। अगर आपको भी कोई प्रॉब्लम है तो आप दिखा सकते हैं। Thank you everyone.